Hello friends, welcome to Sushma's craft and creation channel. Friends, आज मैं आपको शटल बनाते बनाते कैसे साथ के साथ अटैच भी हम अपने प्रोजेक्ट के साथ कर सकते हैं ये सिखाऊँगी। वैसे तो मैंने ये लेस आपको बहुत बार बना के दिखाई है और इसको मैं निडल के साथ अटैच करती हूँ। मैंने कई वीडियोस में आपको सिखाया है कि हम निडल के साथ इसको कैसे इजीली किसी भी प्रोजेक्ट के साथ अटैच कर सकते हैं। वैसे तो हम इस लेस को बना के स्लीव्स, नेकलाइंस और टेबल मैट्स पे, हैंकीज पे निडल के साथ बहुत अच्छे से अटैच कर सकते हैं, लेकिन अगर हम इसको सुई के साथ नहीं और साथ के साथ अटैच करना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। बहुत इजी वे है, मैं आपको सिखाऊँगी कि ये किस तरीके से हम करते हैं। तो ये देखिए, जैसे ये एज है, इस पे हमने साथ साथ लेस बनानी भी है और अटैच भी करनी है। उसके लिए हम क्रोशे हुक का इस्तेमाल करेंगे। तो जैसे कि ये थ्रेड है, इसको हम मान लो मैंने ये लेस नहीं बनाई हुई अभी, स्टार्ट करने के लिए हम इसको सबसे पहले थ्रेड को ही यहाँ पे अटैच करते हैं। हम इसे क्रोशे हुक की मदद से खींचेंगे, लूप को थोड़ा बड़ा करेंगे और इसमें से अपनी शटल को पास करेंगे। अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो पीछे गांठ भी लगा सकते हैं ताकि ये अपनी जगह से खुले ना। ये देखिए, बहुत अच्छे से अटैच हो गया हमारा ये एज के साथ। अब उसके बाद हम जैसे लेस में रिंग बनाते हैं उसी तरीके से रिंग बनाएंगे। अगर स्टार्ट कर रहे हैं तो हम फोर डबल नॉट के गैप में ये पिको बनाएंगे। ये देखिए, हमने फोर डबल नॉट लिए। अब हम यहाँ पे पिकॉट बनाए। यहाँ हम चूंकि पहले कॉन्टिन्यूएशन में बना ही रहे हैं इसको, तो मैं इसको पिछली वाली जो हमारी ये पिको आ रही है इसके साथ इसको अटैच करेंगे। उसके बाद हम फोर डबल नॉट फिर से लगाएंगे। अब सेंटर में हम तीन पिको बनाते हैं, पहली छोटी, फिर बड़ी और फिर छोटी, इस तरीके से। और उसके बाद फिर से फोर डबल नॉट, फिर पिको।
अब लास्ट वाले फोर डबल नॉट लगाकर इस रिंग को कंप्लीट करेंगे। है ना ये कितना इजी मेथड, साथ के साथ अटैच भी हो जाएगा और आपके प्रोजेक्ट को एक फिनिश लुक भी मिल जाएगी। आपको अलग से सुई लेके धागा डाल के उसमें यूं अटैच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर से हम देखें इसको कुछ डिस्टेंस पे, ये देखें ये जो हमारी पिको है इसके बिल्कुल सामने क्रोशे हुक की मदद से यूं इसको अटैच कर लेते हैं। यूं अटैच करने के बाद इसमें से अपनी शटल पास करेंगे। इस तरीके से, और फिर से हम यूं ही रिंग बनाते चले जाएंगे। तो है ना ये कितना इजी और कारगर तरीका, और इससे आपका टाइम भी सेव होता है और साथ के साथ आपको अलग से थ्रेड लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो I hope आपको मेरा आज का ये ट्यूटोरियल अच्छा लग रहा होगा और आप इस तरीके से अपनी एजिंग बनाएंगे। ये एजिंग सिर्फ आप इसी लेस के साथ नहीं, किसी भी लेस के साथ बना सकते हैं। इवन आप कॉन्टिन्यूशन का वर्क कर रहे हैं उसमें भी जब नीचे वाली पिको बनाएंगे तो उस टाइम आपको इसको अटैच करते जाएंगे। कोई भी लेस बनाएंगे उसको आप इसी तरीके से क्रोशे हुक की मदद से एज के साथ अटैच करते जाएंगे, तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल आपकी एजिंग बन जाएगी। तो I hope आपको मेरा आज का ये ट्यूटोरियल भी अच्छा लग रहा होगा और आप इस तरीके से लेस बना के अपने प्रोजेक्ट्स को फिनिश करेंगे। तो अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको मैक्सिमम अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much, bye bye.